नमस्कार मैं दीपती बुंदेल खंडी चायका में आज लेकर आई हूँ आम की बहुत ही टेस्टी और डिलिसिस रेस्पी इसको हमारे हां बुंदेल खंड में मैंगो रबडी बोला जाता है तो यहां पर चलिए बनाना शुरू करते हैं यह टेस्टी सी पके हुए आम की रब और अगर आपको इसे ठंडा ठंडा ही खाना है तो रबडी ही बनाईएगा क्योंकि आइसक्रीम में थोड़ा सा टाइम लगेगा तो चलिए यहां पर बनाना शुरू करते हैं मैंने इस तरह से पके हुए दो आम लिये हैं और इन आम को मैं छील लूँगी वैसे यह कठाई में डाल दूँगी मैं फुल क्रीम दूद यहां पर हमें रबडी के लिए फुल क्रीम दूद चाहिए अगर आपके पास दूद कम है तो आप यह रबडी अगर सोचे की नहीं बना सकते हैं फिर भी आप इसको बना कर इंजॉई कर सकते हैं कम दूद में आप से मलाई पड़ी हुई है अभी इसको मैं और पकाऊंगे ताकि बढ़ा सी गाड़ी सी रबड़ी हमारी बनकर तयार हो जाए फुल क्रीम दूद है तो इसमें हलकी सी मिठास भी है अगर आप ब्रेट क्रम्स वाली रबड़ी बनाए तो उसमें आप थोड़ी सी चीनी एड़ क करेंगे यह टेस्टी सी मावा मावा वाली रबड़ी तो यहां पर दूद हमारा अच्छे से पक रहा है यह लीजिए इसको पकते हुए थोड़ा सा ठाइम हो गया है आप इसको पकने रख दीजिए और साइड में आप दूसरे भी अपने काम कर सकते हैं क्योंकि रबड़ी तब तक हम अपना आम रेड़ी कर लेते हैं तो यह देखिए बड़ी आसी हमारी दानेदार रबड़ी बन कर तयार हो गई है और यहां इसको हम एक बाउल में निकाल लेंगे साइड में यह देखिए ठंडी हो गई है ना काफी देर मैंने इसको रख के छोड़ दिया तो य आप इसको फ्रिज में उठा कर रख सकते हैं ताकि यह अच्छे से और ठंडी हो जाए अगर मेहमान आ रहे हैं या घर में ही किसी को तुरंत खानी है तो आप इसको तुरंत भी इंजॉय कर सकते हैं बहुत देर तक आपको इसे ना ठंडा करना है ना ही आईस क्रीम की तरह जमाना है तो यहां पर हमारी रबड़ी एकदम रेडी हो गई है इसको में साइड में रख दोंगी और आम को हम यहां पर ले लेंगे तो आम को हमें छील लेना है और इस तरह अगर आप गरम रबडी में मैंगो मिक्स करेंगे तो हो सकता है कि वह फट जाए दूध हमारा क्योंकि बैसे तो मैंगो मीठा है पर कभी कभी हलकी सी खटास भी होती है मैंगो में और अगर उस खटास की वज़े से फट गया ना तो फिर हमारी रबडी भी बेस्वाद हो करेंगे और मिक्सी के जार में डालकर इसका हमें पल्प बनाना है फाइन सा बिल्कुल पल्प बना लीजिए किसी तरह का कोई लम्स नहीं रहना चाहिए यहां पर मैं इसमें थोड़ी सी बस चीनी एड करूंगी मैंने आथ थोड़ा सा पीस लेकर चोटी-चोटी डुड़ कर लिए है थोड़ी सी चीनी एड करूंगी दूद वगरे कुछ भी नहीं मिलाओंगी क्योंकि मुझे गाला सा पल्प चाहिए है अगर हम पतला कर देंगे इसको तो फिर उसमें वो टेस्ट नहीं आएगा जो हमें मावा वाली रबडी जैसा चाहिए है तो यहां पर में ब हमारा मेंगो का पल्प भी रेडी हो गया है और रबडी तो इसको हम एक बाउल में रख लेंगे निकालकर सेट करके थोड़ा सा अपने इसाब से जैसे भी आपकी मर्जी आप इसको सेट करके रख सकते हो और अगर आपको नहीं कुछ करना है तो आप ठंडी रबडी में य जो कटिंग रखी है वो डाल देंगे तूटी फ्रूटी डाल दो आपको कोई ड्राइ फ्रूट्स पसंद है आप वो डाल सकते हैं पर यहां मैं बिलको सादा सिंपल दुफेर के लिए बना रही हो कुछ ठंडा ठंडा ताकि सब दुफेर में इसको एंजॉय कर सकें तो यह आप इस तरह से में लेएर बाई लेयर लगाऊंगी मैंगो की और रबडी की उससे होगा क्या वैसे तो यह देखने में अच्छा लग रहा है क्योंकि हम इसको जब फ्रिज में रख देंगे तो यह थोड़ा सा सेट हो जाएगा और देखने में अच्छा लगेगा मुझे बीडियो आप सबके लिए डालना था इसलिए थोड़ा सा और भी इसको सजादे सवारनी की जरूरत है वैसे तो आप रबडी और मैंगो मिक्स कर दीजिए और बस अच्छे से चम्मस से उसको बढ़िया सा मिक्स करेंगे और ठंडा करने के बाद इंजोई कर सकते हैं अगर को भी इसको एंजोई कर सकते हैं क्योंकि यह आइस क्रीम नहीं है यह है मैंगो मावा रबडी तो यहां पर एक एक लेयर में लगाती जा रही हूँ यह देखिए बढ़िया सा इसको इस तरह से फैला देंगे और चम्मस से सेट करते जाएंगे और गाढ़ा मैंने इसलिए रखा है क्योंकि अगर आप बहुत जादा पतला कर देंगे तो लिक्विट आपस में मिक्स हो जाएंगे और जैसा हमें चाहिए वैसा नहीं होगा अब यहां पर छोटी-छोटी मैंगो के पीस जो मैंने कट करके रखे थे उनसे हम डेकोरेट कर क्योंकि यलो वाइट और रेड अच्छा कॉंबिनेशन है ना यह दोनों ही चीजे बच्चों को बहुत अच्छी लगती है तो यह लीजिए मैंने यहां पर इस तरह से इसको अच्छे से डेकोरेट कर दिया है और यह देखिए सादा बाउल और डेकोरेट किया हुआ बाउ और रबडी खानी है तो रबडी नीचे मैंने ज्यादा सी यहां पर लेली है और बहुत थोड़ा थोड़ा सा मैंगो का पल्प मैं उपर रख रही हूँ हूँ तो यहां पर दो लोग ऐसे आने वाले हैं मेरे हजबन के मित्र जिनको थोड़ा सा चीनी वगएर से परहेज है तो यह उनके लिए बना दी मैंने साधा सी बस थोड़ा सा इस तरह से रखे मैंगो क्योंकि रबडी इसमें ज्यादा है तूटी फ्रूटी रख दी जब वो खाएंगे ठंडी तो रबडी और मैंगो मिक्स कर देंगे उसे होगा क्या बहुत कम मिठास रहेगी और उने भी म मैंगो रबडी आप अच्छे से इंजोई कर सकते हैं मैंने इस बाउल को थोड़ा सा फ्रीजर के अंदर रख दिया था क्योंकि बच्चों को थोड़ी आइस क्रीम बाला भी टेस्ट आजाए यह देखिए यह रबडी है और जो बाउल में है वो हलकी सी जम गई है तो उसक लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब चरूब